जिस तरह उत्तरप्रदेश में जंगल राज कायम है, कानून का राज समाथ हो हो गाह, भॉय का माहुल है, गोहरी में घटना होई, प agreeing में होई, पिछले दिन अमेठी में होई, और उत्तरपरदेश में तमाम जगहों पर जिस तरह दलतों की हत्या हो रही है, खास कर पासी समा कि एक परिवार के चार लोगों की निर्ममत्या जिस तरह गोहरी में हुई अमेठी में हुई यह दर्साता है कि उत्तर प्रदेश में कानून का राज समाथ हो गया है योगी जी लगातार कानून विवस्था की बात करते हैं ग्रे मंत्री दुर्वीन से अपरादियों को देख कि यहां चक्कर लगाता रहा फिर भी इस परिवार को न्याय नहीं मिला अधरी प्रेंका गांधी जी जब आई मौके पर इस परिवार से मिली यहां परिवार के लोगों ने बताया उनीके परिवार का एक लड़का जो देश की सीमा की रखवाली कर रहा है और दूसरी हैं हम परिवार के लोगों पीड़ परजनों को के प्रती संबेधना व्यक्त करते हुए porta करेंगे जून लोगों ने अपनी जान गवाई हैं उनके प्रती हम संबेधना व्यक्त करते हैं निश्ची तौर से इनकी आवाज उठाएंगे और न्याय की लड़ाई लड़ेंग आज हम यहां आए हैं स्रद्धा सुमनर्पीत करने न्याय की लड़ाई लड़ने और पूरा कांग्रेस पार्टी न्याय की लड़ाई के लिए संकल्पित है प्रतिबद्धित है जब तक इस परिवार को न्याय नहीं मिल जाएगा पूरे प्रदेश के हर कोनों में हम सभा करे करेंगे और निश्चित तोर से पूरे प्रदेश के लोगों के साथ मिलकर लखनों में बड़ा जनान दोलन करेंगे एक सवाल यह है कि सुप्रीम कोट पर निदेश है कि यहां पर मंच पर तस्विर लगाई गई और तही जबहों पर नहीं दिखें दिखें यह मैं यह आप से कहना चाहता हूं कि यहां हम लोग सरद्धांजली सभा में यहां आए हैं और सरद्धांजली सभा में फुस परफित करने के लिए थोड़ी कमिया हुई है उसको हम लोग ठीक कर रहे हैं तो यह चुनावी सभा है वो चुनाव लड़ने आए